हेलो दोस्तों, dalchandtechnical में आपका स्वागत है। मैं डालचंद सैनी आज आपको वीडियो में बताएंगे कि जो हमारी सीलिंग की लाइट होती है उसको कैसे रिपेयर करते हैं। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हो ये सीलिंग की कंसील्ड लाइट है, जो कि आपको बताएंगे ये वाइट कलर में है, इसको रिपेयर करेंगे। जैसे कि दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कीजिए, लाइक कीजिए, comment कीजिए। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसे कि हमने ये सीरीज बोर्ड बना रखा है, सीरीज बोर्ड से हम इसको टेस्टिंग करेंगे, जो कि हमको प्रॉपर तरीके से पता चल जाएगा कि हमारी लाइट में क्या प्रॉब्लम है, जो कि आप देख सकते हो। जैसे कि दोस्तों आप सीरीज बोर्ड से इसको चेक कर सकते हो। इस तरह से चेक करोगे तो हमारा जो लैम्प है एलईडी बल्ब वो धीमा जलेगा। तो इसका मतलब आप समझ लीजिए इसका जो डायोड है अंदर का वो तो ठीक है, जो एलईडी है उसमें ख़राबी है। जैसे कि आपको हम चेक करेंगे और प्रॉपर तरीके से और हम चेक करके बताएंगे। जैसे कि आपको बता देते हैं, जैसे कि इसको इस तरह से इसके कैप को खोलेंगे, जो पीछे का हिस्सा खुलता है इसमें, जो आप देख सकते हो इसमें ये इस तरह की एलईडी होती है, इसी के अंदर ये डायोड होता है हमारा, जो हम आपको प्रॉपर तरीके से बताएंगे, जैसे कि आपको दिखाएंगे। जैसे कि दोस्तों आपको दिखा देते हैं, इसमें जो ये वायर है इनको निकालेंगे तो आप देख सकते हो। जैसे कि हमारे कई बार क्या होती है, जो एलईडी होती है वो जल जाती है, तो उसको चेक किस प्रकार करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो ये सीरीज की जो हमारे वायर है इसको लगाएंगे, जो सीरीज सर्किट बना रखा है, तो इस तरह से आप इसके वायर को लगा दीजिए। लगाने के बाद दोस्तों आपको प्रॉपर तरीके से बताएंगे इसको कैसे चेक करते हैं, जैसे कि आप देख सकते हो। इसके बाद दोस्तों इसको हम जो हमारा वायर है इसको सॉकेट में लगाएंगे। पहले सीरीज सॉकेट में लगाएंगे। सीरीज सॉकेट में लगाने के बाद जो हमारा सॉकेट में लगाने के बाद हम क्या करेंगे, एक वायर का टुकड़ा लेंगे, जो कि आपको बताएंगे। जैसे कि किसी भी कलर का आप वायर ले लीजिए, इसके दोनों सिरे छीलेंगे। इस तरह से छीलने के बाद इसको इस तरह से मोड़ लेंगे। जो हमारी एलईडी है उसके दोनों दोनों सिरों पे जो माइनस प्लस के पॉइंट है उन पे टच हो जाए, तो आप देख सकते हो इस तरह से आप मोड़ लीजिए। मोड़ने के बाद पहले तो हम इसका जो मेन सर्किट का पॉइंट है उसको चेक करेंगे, तो उसमें क्या है, जैसे कि स्पार्किंग करेगा तो इसका मतलब आप समझ लीजिए जो इसका सर्किट है, जो अपना डायोड है वो तो ठीक है, पर लेकिन इसके बाद इस एलईडी को एक एक करके हम इस तरह से चेक करेंगे, जो कि आपको प्रॉपर तरीके से बता रहे हैं। जैसे जो भी हमारी एलईडी ख़राब होगी तो उसमें क्या होगा कि जो हमारी एलईडी ख़राब होएगी तो उससे जल जाएगी, जैसे कि आपको दिखाएंगे प्रॉपर तरीके से। अब दोस्तों इसके बाद हम क्या करेंगे, जो इस जो हमारी एलईडी ख़राब है उसको चेक करने के बाद देखेंगे। जैसे कि आप देख सकते हो, अब इसमें आप देख सकते हो इसमें दो एलईडी हमारी ख़राब है, तो यानी कि दो एलईडी ख़राब होने पर यह होता है कि जैसे कि हमारे दो एलईडीओ को शॉर्ट करते हैं या फिर नई एलईडी डालते हैं, तो इसमें क्या होता है, जो एलईडी हमारी ख़राब है, जो हमारी एलईडी ख़राब है उस तरह से पेंसिल से या हमारी मार्का कर लेंगे। मार्का करने के बाद दोस्तों आपको दिखा देते हैं, जैसे कि इसको क्या करेंगे, जैसे आयरन की मदद से इसको शॉर्ट करेंगे।
शॉर्ट करने पर अगर आपकी और एलईडी ख़राब होती है तो इसको क्या करेंगे, जो हमारी इसकी चिप है डीओबी है, इसको चेंज कर देंगे, जैसे कि आपको दिखाएँगे। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, जो कि ये आयरन की मदद से हम इसके जो चिप के जो पॉइंट है उनके लिए हम क्या करेंगे, आयरन इस तरह से लगाएँगे। लगाने के बाद जो इसके वायर है जो सोल्डिंग कर रहा गए हैं उनको हटाएँगे। जैसे माइनस प्लस का है, जैसे कि आप दोस्तों आपको बता देते हैं, जिसमें ये रेड कलर का वायर है वो प्लस है, जो वाइट का अपने वाइट कलर का वायर है जो माइनस है। जैसे कि आप देख सकते हो इस तरह से सोल्डिंग आयरन कर रखा है, इसको हम सोल्डिंग गर्म करके इस तरह से हटा देंगे। जैसे कि आप देख सकते हो ये दोनों वायर हमने हटा दिए। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, जो दोस्तों जो ये चिप है इसको निकालने के लिए हम क्या करेंगे, जो टेस्टर की मदद से हम इसको निकालेंगे। जैसे कि आपको प्रॉपर तरीके से बताते हैं, जैसे ये टेस्टर है, टेस्टर से इस तरह से आप इसको निकालिए। जैसे कि आप देख सकते हो इस तरह से निकालने के बाद आपकी चिप निकल जाएगी आसानी से। जैसे कि आपको दिखा दिया, इस तरह से निकाल दीजिए। अब निकालने के बाद अब हम क्या करेंगे, जो दूसरी चिप है, चिप है हमारी जो न्यू कंपनी की है, जो कि आपको बता देते हैं ये ओरिएंट से खोली हुई है, जो ओरिएंट की कंसील्ड लाइट है उससे इसको निकाला है, जैसे कि आपको दिखा देते हैं। तो इस तरह से आप जो पुराने पार्ट्स हैं अपने उसको भी यूज कर सकते हो, जैसे कि एलईडी लाइट है या फिर इसका डाइवर्ट वगैरह है उसको भी चेंज कर सकते हो। जैसे कि दोस्तों आपको आप हम बता देते हैं, इसमें जो पार्ट्स होते हैं ये कभी पूरे तरह ख़राब नहीं होते हैं। जैसे कि यहाँ इस तरह से हम इसको सोल्डिंग कर लेंगे, जो कि हमारा ब्लैक कलर का वायर है वो माइनस है और रेड कलर का वायर है जो प्लस है, जो कि आपको दिखाया है। अब इसको हम टेस्टिंग करेंगे। टेस्टिंग करने के बाद हम प्रॉपर तरीके से इसको बताएंगे, जैसे कि आप देख सकते हो। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसी तरह से इस जो हमारे सीरीज से पहले सीरीज से चेक करेंगे। जैसे कि आप देख सकते हो सीरीज से चेक करने पर हमारी एलईडी पूरी प्रॉपर तरीके से चल रही है। अब हम इसको क्या करेंगे, जो हमारा मेन पावर सर्किट है 220 वोल्ट का, उसमें चेक करेंगे। जैसे कि आपको दिखा देते हैं, पहले हम इसको फिट कर देते हैं, जो कि आपको दिखा देते हैं। इस तरह से आप टेपिंग करके इसको फिट कीजिए, जिससे कि कोई पॉइंट में अगर स्पार्किंग कर रहा हो तो वो टेपिंग से रुक जाता है। जैसे कि आप देख सकते हो इस तरह से आप इसको फिट कर दीजिए। फिट करने के बाद जो हम इसको टेस्टिंग करेंगे, जो कि आपको प्रॉपर तरीके से बताएंगे। इस तरह से फिट करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हो। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इसको एक बार दोबारा से हम चेक करेंगे। जैसे कई बार क्या होता है, फिट करती दफे जो इसके सोल्डिंग हुआ वायर होता है हट जाता है। तो इस तरह से आप देख सकते हो। अब हम क्या करेंगे, दोनों सिरों को हम जो अपने 220 वोल्ट है उस पर लगाएँगे। जैसे कि आप देख सकते हो, इस तरह से आप देख सकते हो ये हमारी प्रॉपर तरीके से जल गई है। अब इसके बाद हम इसको जो कंसील्ड लाइट है हमारी उसमें फिट कर देंगे। जैसे कि आप देख सकते हो, इस तरह से फिट करने के बाद आपको चेक करके बताते हैं हमारी लाइट कैसे जलती है, जो कि आप देख सकते हो। इस तरह से आपकी लाइट जलेगी। अगर दोस्तों आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो या कुछ सीखने को मिला तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, ताकि आने वाली वीडियो में हम आपको और कुछ बता सके। तब तक के लिए धन्यवाद करते हो। आपका दिन शुभ मंगलमय ऐसी हम कामना करते हैं। धन्यवाद, बाय।